फाइनली कुंडली भागे में होने वाली है काव्या की वापसी जी हाँ आप सबको पता ही है कि बहुत सारे लोग हैं जो कि ये जानना चाहते थे कि काव्या कब वापस आएगी हर को ये जानना चाहता था कि कहीं कावया भी तो किसी साज़श का शिकार तो नहीं हो गई और ऐसा लग भी रहा था कि शायद साज़श का शिकार हो गई है कावया क्योंकि कोई कावया की बात ही नहीं करता था लूतरा हाउस में जैसे कावया का जिकर ही बंद हो चुका था फैंस भी इस बात के बारे में सोच रहे थे कि भई कावया कब लोटेगी अब यहां पर यह बात clear हो चुगी है कि कावया जल्द लोटने वाली है और यहाँ पर आजाता है करन के पास फोन और करन बहुत खुश नजर आता है और कहता है कि फाइनली काविया जो है वो वापस आ रही है काविया के आने से बहुत खुश नजर आता है यहाँ पर काविया के आने की खबर से कुछ इस तरह से करन के चेहरे की जो खुशी होती है वो आप देख सकते हैं, बहुत खुश होता है और साथी साथ बहुत इमोशनल भी होता है और वो कहता है कि मैं कावया से बहुत प्यार करता हूँ एक कावया ही है जो मुझे प्रीता की याद दिलाती है एक कावया ही है जिसे मैं अपने दिल की बात कह पाता हूँ तो यहाँ पर ये भी माना जा रहा है कि हो सकता है प्रीता की ही हम शकल हो काव्या अलाकि अभी कन्फर्म नहीं है कि कौन काव्या का रोल प्ले करेगा वो भी आप सब को जल देखने को मिलेगा लेकिन एक बार तो तैह हो गई है कि काव्या की वापसी होने वाली है अब जब कावया की वापसी होगी लूत्रा हाउस में तो ज़रा सोचिए कितना जादा मज़ा आने वाला है और इसी के साथ साथ राजवीर को पता चलेगा कि कावया जो है उसकी बहन है और साथी साथ वो भी देखेगा अपनी बहन को बहुत इमोशनल आप सबको ये सारे सीन देखने को मिलेंगे कुडली भागे में जहां पर करन को इस बात का पता तो चल चुका है कि यहां पर प्रीता जो है वो जिन्दा है और प्रीता जो है वो राजवीर के साथ रहती है आपको बता दें यहां राजवीर के लिए काफी ज अचानक से यहां करन के चेहरे पास स्माईल आ जाती है क्यूंकि काव्या वापस आ रही है। और यहां पर अपने मन ही मन बहुत सारी बाते करता है कि मुझे बहुत अच्छा लगने वाला है वो साथी साथ यह सारी बाते सोचता है कि कावया जो है वो प्रीता की परच्छाई है और हमेशा ही कावया जो है वो प्रीता की याद दिलाती है तो यह सारी चीजें जो है वो स श्रद्धार या नजर आने वाली है और कावया का रोल भी श्रद्धा ही करती नजर आएंगी तो अब देखना होगा कि असल में कावया का रोल कौन प्ले करता है और जब लूथरा हाउस में कावया की एंट्री होती है तो क्या होता है निधी का किस तरीके से निधी की बोलती बंध होती है तो वहीं पर शौर या और साथी साथ जो काव्या है उसकी बॉंडिंग किस तरह से होती है तिलहाल यहाँ पर बहुत सारे emotional पाल आप सबको देखने को मिलने माले हैं इस वीडियों बस इतना ही TVN Bollywood से रेलेटर खबरों के लिए वीडियों सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो आप फेस्बूक पर देखने तुमारे फेस्बूक पेज को फॉलो करें